वाट्सप गाइज मैं हूँ आसिम सर्वर और इस वक्ती ब्रेकिंग न्यूज है कि श्यामी ने लॉंच किया है अपना लेटेस्ट फ्लैक्शिफ फोन MI6 चाइना के अंदर स्पेसिफिकेशन वाइज इसके अंदर आपको मिलता है क्वाल कॉम का लेटेस्ट स्नैब रगने 35 प्रोसेसर जो एक उक्ता कोर प्रोसेसर है विट 2.45 गीगाहट्स अप्लॉक स्पीड इसके साथ आपको मिलती है छे जी बी की रैम, 64 ये 120 जी बी के इंटरनल मेमोरी जो की एकस्पेंड़बल नहीं है ये शुआमी का पहला फोन है जिसमें है डूल कैमरा सेट अप जिसमें आपको मिलते हैं दो 12 मेगापिक्सल के कैमरा एफ 1.8 अपर्चेर वैल्यू के साथ इसका front camera है 8MP का और इसके अंदर आपको मिलता है fingerprint sensor जो है screen के अंदर लगा हुआ इसके साथ आपको मिलती है 5.15 इंच की full HD IPS display और ये run करता है Android 7.1 Nougat out of the box इसके साथ आपको अंदर मिलती है 3350 mAh की battery जो fast charging को support करती है फोन का design काफी ज़्यादा premium है इसके अंदर front और back में glass का use किया गया है और इसका side chassis है stainless steel का Interestingly Xiaomi ने इसके अंदर 3.5 mm का headphone jack नहीं दिया है तो फिर songs सुनने के लिए आपको USB connector का use करना पड़ेगा ये downside भी है क्योंकि अगर आपको phone charge करना है तो आप songs नहीं सुन सकते phone के 64 GB variant का price है 2500 यानि की लगभग 23,000 रुपए और 128 GB variant का price है 29,000 यानि की लगभग 27,000 रुपए MI6 से India price point की बात करें तो ये Chinese variant से बहुत जादा different नहीं होना चाहिए 128 GB वाला variant लगभग 32,000 और 64 GB वाला variant लगभग 27,000 रुच में launch होना चाहिए श्यामी ने MI6 वी complete budget flagship phone बनाने की कोशिश किया है तो देखना यह है कि कितना successful होती है company OnePlus से ये title चीनने में जो इस वर्ग champion है budget flagship phone में तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही अगर आपके कोई भी सवाल है तो उन्हें कमेंट कीजे चैनल को like और subscribe करना मत भूलिए ताकि हम उसे जुड़े रहें ऐसे और भी बहुत सारे वीडियोस के लिए तब तक के लिए this is Aasim server signing off